अगर आप जंधन खाता धारक हैं तो आपके लिए ये ख़बर खुश्यों से भरी है प्रधान मंत्री जंधन योजना की भारी सफलता को देखते हुए मोदी सरकार ने इस योजना को हमेशा खुली रखने का फैसला किया है योजना अनिश्यत काल तक खुली रहेगी जंधन खातों को अधिक आकर्शक बनाने के लिए सरकार ने इन खातों से मिलने वाले ओवरड्राप की सुब्धा को 5,000 रुपे से बढ़ा कर 10,000 रुपे तक कर दिया है इसके अलाबा जंधन खाता धारकों को रुपे कार्ट पर मिलने वाले एक लाख रुपे के दुरहटना वीमा को भी बढ़ा कर 2,000 रुपे कर दिया है इस वीमा के लिए आपके जंधन खाते से सिर्फ 47 पैसे प्रती कार्ट का प्रीमियम लिया जाता है इसके अलाबा जंधन खातों से बिना किसी शर्थ के 2,000 रुपे तक निकालने की छूट भी दी गई है जंधन योजना के तहट अब तक 32 तशमलों 4 एक करोड खाते खोली जा चुके हैं और इनमें अब तक 81,200 करोड रुपे की राशी जमा है जंधन खाते खोलने वालों में तिरपन प्रतिशत महलाएं हैं जबकि इनमें 83 प्रतिशत खाते आधार से चुड़े हुए प्रधान मंत्री जंधन योजना को 2014 में शुरू किया गया था इस योजना का मकसद आम जनता को बैंकों से जोड़ने और उन्हें बीमा वा पिंशन जैसे ही वीतिये सेवाएं उपलब्द कराना है